अच्छे लोगों के साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है। गीता में दिया श्री कृष्ण ने अर्जुन को इसका जवाब। श्री कृष्ण ने अर्जुन को जवाब देते हुए समझाई है ये बात। लोगों कोन के कर्मों का फल हमेशा मिलता है। गीता सार, आपने महसूस किया होगा कि जो लोग अच्छे कर्म करते हैं वो परिशान रहते हैं, वहीं जो बुरे कर्म करते हैं वो खुशी से रह रहे होते हैं, अच्छे कर्म करने वाले परिशान होते हैं कि आखिर उन्हें इतनी परिक्षा क्यों देनी पड़ रही है, जब बगवत गीता में वर्णित कथा के अनुसार जब भी अरजुन के मन में कोई भी दुवीधा होती थी तो वो श्री कृष्ण के पास पहुच जाते थी। एक बार की बात है, अरजुन ने भगवान श्री कृष्न के समी पाकर कहा कि वो दुवीधा में हैं, और इसका जवाब वो श्री कृष्न से चाहते हैं, श्री कृष्ण ने पूछा कि क्या सवाल है? अर्जुन ने कहा मुझे ये जानना है कि अच्छे लोगों के साथ हमेशा बुरा ही क्यों होता है? वहीं बुरे लोग खुशाल दिखते हैं. अर्जुन के मुझे ऐसी बाते सुनकर श्री कृष्ण मुस्कुराए और कहा मनुष् और मैसूस करता है वैसा कुछ नहीं होता है. बलकि अज्ञानता की वज़य से वो सच्चाई को समझ नहीं पाता है. अर्जुन उनकी ये बात समझ नहीं पाए. उसके पाद श्री कृष्ण ने क्या कहा जानते हैं? श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा पार्थ मैं तुमें एक कथा सुनाता हूं. उसे सुनकर तुम समझ जाओगे कि हर प्राणी को उसके कर्म के हिसाब से इफल मिलता है. रकर्ती हर किसी को अपनी रहा चुनने का मुखा देती है. अब वो मनुष्य की इच्छा पढ़ने पर करता है. कि उसे धर्म की रहा चुननी है या धर्म की? रोज बगवान की पूझा करता था वहीं दूसरा पुरुष बिलकुल विपरीद था वो हर रोज मंदिर तो जाता था लेकिन पूझा करने नहीं बलकि मंदिर के बाहर से जूते चपल चुराने उसे दान और धरम से कोई लेना देना नहीं था समय बीटता गया और एक दिन बहुत जोर से बारिश हो रही थी इस वजह से मंदिर में पुजारी के हलावा कोई नहीं था ये बात जब दूसरे पुरुष को पता चली तो उसने कहा कि ये सही मौका है मंदिर का धन चुराने का पंडित से नजर बचा कर उसने मंदिर का सारा धन चुरा लिया उसी समय धर्म और कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्ती भी मंदिर में पहुंचा दुर्भाग्य से मंदिर के पुजारी ने उसे ही चोर समझ लिया और चिल्लाने लगे वहां लोग एक अत्र हो गए और उसे बहुत मारा किसी तरहे वो बचते बचाते वहां से निकला तो दुर्भाग्य ने उसका साथ वहां भी नहीं छोड़ा मंदिर के बाहर वो एक गाड़ी से टकरा गया और गायल हो गया फिर जो वयापारी लंगडाते हुए घर जाने लगा तो रास्ते में उसकी मुलाकात उस पुरुष से हुई जिसने मंदिर का सारा धन चुराया था उसने कहा आज तो मेरी किसमत चमक गई एक साथ इतना सारा धन मिल गया ये सब देखकर उस पहले पुरुष को बहुत बुरा लगा और उसने अपने घर से भगवान की सारी तस्वीरे निकाल दी कुछ सालों बाद दोनों पुरुषों की म्रित्यू हो गई और मनने के बाद जब दोनों यमराज की सभा में पहुँचे और भले पुरुष ने दूसरे व्यक्ति को देखा तो उसे बहुत कुछ साया उसने क्रोधित होकर यमराज से पूछी लिया मैं तो हमेशा अच्छे कर्म करता था दान में विश्वास रखता था उसके बदले जीवन भर मुझे अपमान और दर्द ही मिला और इस व्यक्ति को नोटों से भरी पोट ली आखिर ऐसा भेद भाव क्यों इस पर यमराज ने कहा पुत्र तुम गलत समझ रहे हो जिस दिन तुमारे गाड़ी से टक्कर होई थी वो दिन तुमारे जीवन का हाखरी दिन था परंतु तुमारे अच्छे कर्मों की वजह से तुमारी मौत सिर्फ एक छोटी चोट में बदल गई तुम इस दुष्ट व्यक्ति के बारे में जानना चाहते हो दरसल इसके भाग्या में राज योग था मगर इसके कू कर्मों हो रधर्म की वजह से वो सिर्फ एक छोटी सी धन की पोटली में बदल गया कथा सुनाने के बाद श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं पार्थ क्या अब तुम्हें तुम्हारे सवालों का जवाब मिल गया ऐसा सोचना की भगवान तुम्हारे कर्मों को नजर अंदाज कर रहे है ये बिलकुल भी सत्य नहीं है तो दोस्तों भगवान हमें कब क्या किस रूप में दे रहा है मनुष्य को समझ में नहीं आता है मगर आप अपने अच्छे कर्म करते रहें तो भगवान की क्रिपा हमेशा बनी रहती है इसलिए अपने अच्छे कर्मों को बदलना नहीं चाहिए क्योंकि उसका फल हमें इसी जीवन में मिलता है इसलिए मनुष्य का फर्ज है कि वो हमेशा अच्छे कर्म करता रहे क्योंकि श्री कृष्ण ने गीता में भी बताया है कि किसी के द्वारा किया गया कर्म बेकार नहीं जाता चाहे वो अच्छा हो या फिर बुरा कमेंट में जै श्री कृष्ण लिख दीजेगा जिससे मुझे इसी तरह की वीडियो आप लोगों तक लाने में हिम्मत मिले और अपने लाइक और शेयर से इस वीडियो को अपने दोस्तों तक पहुचाएं जै श्री कृष्ण आप